हेलो दोस्तों, KLD CLSSES में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं असम में जो डिटेंशन सेंटर बन रहा है, जिसको कहा यह जा रहा है कि जो विदेशी लोग होते हैं, जो अवैध प्रवासी लोग होते हैं, उनको इस सेंटर में रखा जाता है। तो हम बात करने वाले हैं कि गृह मंत्री अमित शाह जी ने बात किया था कि असम में एक डिटेंशन सेंटर बनाया जा रहा है, तो उसके बारे में हम बात करेंगे कि वो कब बन रहा है और कब से उसका निर्माण हो रहा है और कितने लोग कार्य कर रहे हैं और क्या उसकी खासियत होगी, कितने हज़ार लोग उस डिटेंशन सेंटर में रखे जा सकते हैं। चर्चा का कारण सबसे बड़ा यही हुआ है कि भारतीय प्रधानमंत्री जी ने अभी रविवार की रैली में जो रामलीला मैदान है वहाँ पे कहा था कि भारत में एक भी डिटेंशन सेंटर नहीं है। उसके एक दिन बाद ही अमित शाह जी ने ये कहा कि भारत में एक डिटेंशन सेंटर है जो असम में है। उसके बाद कर्नाटक के गृह मंत्री ने यह भी कहा कि जो असम राज्य है उसके अलावा भी कर्नाटक राज्य में भी एक डिटेंशन सेंटर है। इसके बारे में मैंने कल ही बात किया था, लेकिन आज हम पूरी तरह से बात करेंगे कि असम जो राज्य में डिटेंशन सेंटर बनाया जा रहा है वो कब से शुरू हो रहा है और क्या उसके जैसे कह सकते हैं कि मकसद है या कि किस उद्देश्य के लिए उसे बनाया जा रहा है। कहने वाले कि असम में जो डिटेंशन सेंटर बन रहा है उसके बारे में हम विस्तार से बात करेंगे कि असम के किस स्थान पर या किस ज़िले में है। अगर बात की जाए कि ये असम के किस ज़िले में है तो असम के ग्वालपाड़ा, ग्वालपाड़ा ये जिला है। जिस तरह से हमारा छोटा छोटा जिला होता है, गोरखपुर, बस्ती, इस तरह से जिला होता है, उसी तरह से असम का एक जिला है ग्वालपाड़ा। जिला में माटिया, ये गांव है माटिया, यहाँ पे ये बनाया जा रहा है। क्षेत्रफल के बारे में बात किया जाए, ये जो डिटेंशन सेंटर है ये कितने एरिया में बन रहा है, तो ये ढाई हेक्टेयर ज़मीन पर ये बनाया जा रहा है और ये भारत देश का पहला है और एशिया महाद्वीप में जितने भी देश हैं, लगभग चालीस से बयालीस देश हैं, उसमें भी ये पहला देश है। लेकिन दुनिया में देखा जाए पूरे ऑल वर्ल्ड में तो ये दूसरा है, क्योंकि अमेरिका देश में इसके पहले भी डिटेंशन सेंटर वहाँ पर बने हैं, लगभग वहाँ पर कई हज़ार लोग वहाँ पर रखा जाता है। ये कर्नाटक राज्य में जो पाया गया उस तरह से देखा जाए तो भारत में दो डिटेंशन सेंटर पाए गए हैं और इस पर भी कार्य चल रहा है। अगर बात किया ये स्टार्ट जो आ, जो आप इमेज यहाँ पे देख रहे हैं, ये पीछे ये डिटेंशन सेंटर का ही इमेज है। आप इस तरह से मकान देख सकते हैं, ये डिटेंशन सेंटर का है। ये कब से स्टार्ट किया गया है असम में, तो असम में बात किया जाए स्टार्ट किया गया है दिसंबर 2018 से इसमें कार्य शुरू किया गया और टारगेट रखा गया था 31 दिसंबर 2019 को इसको पूरा करना, लेकिन वहाँ पे ऐसे में बारिश और बहुत अधिक बारिश होने के कारण से ये जो डेट रखा गया था टारगेट उसको पूरा नहीं किया जा सका। अब इसकी जो लास्ट डेट रखी गई है वो 31 मार्च 2020 को रखा गया है, क्योंकि वहाँ के कर्मचारियों ने बताया कि हम इसे 31 मार्च 2020 तक पूरा कर लेंगे। इसमें लगभग 70 परसेंट जो कार्य है वो पूरा हो चुका है और लगभग 300 मजदूर प्रतिदिन, जब से ये कह सकते हैं कि दिसंबर 2018 से कार्य शुरू हुआ है तब से एक भी दिन उनको कोई छुट्टी नहीं मिली है। तो इस तरह से 300 मजदूर प्रतिदिन यहाँ पे काम करते हैं। बनाने के फंड के बारे में बात किया जाए कि जो गृह मंत्रालय, भारतीय गृह मंत्रालय है, इस पे ये जो डिटेंशन सेंटर बनाया जा रहा है इसमें कितने करोड़ रुपया खर्च किया खर्च कर रही है, तो लगभग छियालीस करोड़ रुपया इस पर खर्च आएगा और ये गृह मंत्रालय ने ही इस पैसे को पास किया है। तो उस तरह से हम ये नहीं कह सकते कि भारतीय प्रधानमंत्री और गृह मंत्री को नहीं पता, क्योंकि गृह मंत्रालय के माध्यम से ही ये छियालीस करोड़ रुपया पास किया गया है ये डिटेंशन सेंटर बनाने के लिए। असम में जो ग्वालपाड़ा जिला है और माटिया जो गाँव है वहाँ पे ये बनाया जा रहा है। लगभग यहाँ पे इस जो डिटेंशन सेंटर बनाया जा रहा है, यहाँ पे इसकी जो क्षमता है वो लगभग यहाँ पे तीन हज़ार लोगों को रखा जा सकता है। इसके ठीक सामने जो ये कह सकते हैं डिटेंशन सेंटर, आप यहाँ पे इमेज देख सकते हैं, इसके ठीक सामने या बाहर कह सकते हैं यहाँ पे अस्पताल भी रहेगा, प्राइमरी स्कूल और अन्य जो महिलाओं की सुविधाएँ होती हैं उसको यहाँ पे रखा जाएगा। इसके बाद हम बात करेंगे कि वहाँ के जो कर्मचारी जो इस डिटेंशन सेंटर को बना रहे हैं तीन सौ मजदूर, उसमें से कुछ लोगों के बात आए हैं सामने, उन्होंने बयान दिया है कि उन्होंने बताया कि इस तरह से किसका क्या उद्देश्य है। उन्होंने पूरी तरह से बताया जिस तरह से सरकार इग्नोर कर रही है कि यहाँ पे अवैध लोगों को नहीं रखा जाएगा, आखिर डिटेंशन सेंटर का इतना महत्व क्यों दिया जा रहा है, सरकार क्यों इतना महत्व दे रही है, तो उस कर्मचारियों ने बताया। तो मैं कुछ कर्मचारियों के बयान भी आपको बताऊँगा कि उनका क्या मकसद है और उन्होंने क्या बनाया, और जो बना रहे हैं वो खुद डर रहे हैं कि अगर हमारे फैमिली में किसी का एनआरसी में नाम नहीं आया तो उनको क्या होगा, इसके बारे में आपको बताऊँ। सबसे पहले हम बात करते हैं वहाँ के जो साइट के इंचार्ज हैं राबिन दास। ये आप इमेज देख रहे हैं, ये हैं इस साइट के जो पूरी डिटेंशन सेंटर बनाया जा रहा है उसके पूरे निगरानी कि कौन क्या काम कर रहा है, किसको कौन सी जिम्मेदारी, सारा कह सकते हैं कि जो साइट होता है उसके इंचार्ज हैं राबिन दास। इन्होंने बताया कि मैं यहाँ पे लगभग वही जब काम शुरू हुआ था दिसंबर 2018 से ही मैं लगातार यहाँ पे काम देख रहा हूँ, सभी लोगों से काम करा रहा हूँ। यहाँ पे अलग अलग इन्होंने बताया कि महिलाओं और पुरुषों के लिए, महिलाओं के लिए अलग सेल बनाया जा रहा है और पुरुषों के लिए अलग अलग तरह से सेल बनाया जा रहा है। इसमें हर तरह की व्यवस्थाएँ की जाएंगी, जो भी चाहे वो महिलाओं हो या पुरुष हो, सभी तरह से लेटरिन बाथरूम सारा चीज़ होता है ना कि किचन सभी चीज़ बनाया जा रहा है, किसी को कोई दिक्कत नहीं होने वाला, हर चीज़ की व्यवस्था कर दी गई। जो टारगेट रखा गया था इकतीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस लास्ट, लेकिन उसको पूरा नहीं किया जा पा रहा है क्योंकि बारिश हो गई थी। इसके कारण से सरकार ने बढ़ा दिया कि अब उसको इकतीस मार्च 2020 तक इसे हम पूरी तरह से कर लेंगे। बात करते हैं कि कुछ कर्मचारियों जो वहाँ पे काम करते हैं, डिटेंशन सेंटर में काम करते हैं, जैसे मजदूरी या लेबर वाली काम करते हैं, मिस्त्री का, उन्होंने क्या बताया, उन्होंने बताया कि मैं इस इलाके में पैदा हुआ, इतनी विशाल बिल्डिंग कभी भी नहीं देखी। उन्होंने, उनको डर है कि इतनी विशाल बिल्डिंग आखिर में बनाया क्या जा रहा है। जो इन्होंने बताया कि जो लोग विदेशी घोषित होंगे उन्हें यहाँ पे रखा जाएगा, लेकिन सरकार ये भी कर सकती है कि उन्हें यहाँ पे रखने से अलावा जो जिस देश के हैं, जैसे श्रीलंका या पाकिस्तान से हैं, उन्हें वापस उस देश में कर देगी तो सरकार को भी पैसा बचत होगी। और ये जो लगभग ढाई हेक्टेयर ज़मीन है, इसको इस तरह से सरकार कब्जा करके वहाँ पर बना रही है डिटेंशन सेंटर, तो ये भी ज़मीन बच जाएगा और सारा पैसा भी बच जाएगा। इतनी महान बिल्डिंग या इतनी विशाल बिल्डिंग बनाने की क्या ज़रूरत, इस तरह से कर्मचारियों ने बताया। और एक चौबीस साल की महिला है, उन्होंने ये भी बताया कि मैं इस यहाँ पर मजदूरी करती हूँ, मुझे ढाई सौ रुपये प्रतिदिन की मजदूरी यहाँ पे मिलती है और मेरा नाम एनआरसी लिस्ट में आ चुका है, लेकिन मुझे अभी भी डर लगता है कि अगर मान लीजिए दोबारा एनआरसी कराया जाता है, जैसे असम में कराया जाता है या अन्य अन्य जगहों पे कराया जाता है, तो अगर मान लीजिए किसी मेरे रिश्तेदार या किसी मेरे घर में ही किसी फैमिली का नहीं आता है तो मुझे बहुत ही डर लगता है कि इतने विशाल जो दीवार या कह सकते हैं कि मकान बनाया, डिटेंशन सेंटर बनाया जा रहा है, वहाँ पर कैसे लोग रहेंगे।
एक व्यक्ति ने यह भी बताया कि मेरे परिवार का वहाँ पे एक व्यक्ति है जो इस डिटेंशन सेंटर जो बनाया रहा, उसके सामने ही चाय या इस तरह से दुकान, छोटी मोटी दुकान चला रहा। उसने कहा कि मेरा, मेरे परिवार में सभी का नाम आ चुका है, मेरे आ, मेरा और मेरे कह सकते हैं माता पिता सभी का आ चुका है, बच्चे का भी नाम आ चुका है, लेकिन मेरी पत्नी का नाम एनआरसी लिस्ट में नहीं आया। जो उन्नीस लाख लोग, आपको पता होगा कि असम के उन्नीस लाख लोगों को एनआरसी से बाहर रखा गया है, उनका नाम नहीं आया था। तो इस तरह से वो आदमी बहुत ही घबराता है कि अगर मान लीजिए कि हमारी पत्नी आने वाले समय में अगर सरकार उनको बाहर करती है तो मेरा परिवार पूरी तरह से टूट जाएगा, अभी बच्चे छोटे छोटे हैं तो कैसे आगे की ज़िंदगी होगी। तो इस तरह से वो लोग हमेशा डर के मारे इस तरह से होता है ना कि शाम को सोते हैं, समय यही सोचते हैं कि ये डिटेंशन सेंटर आखिर में बनाया है क्यों, जरा सरकार इसकी जगह पे कुछ दूसरा क्यों नहीं कर सकती। तो ये थी हमारी आज की सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। मैं आपको कई और इमेज दिखा रहा हूँ जिससे आपको क्लियर हो जाएगा। तो ये भी कह सकते हैं कि वहीं डिटेंशन सेंटर का ही इमेज है और मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काम कहीं किस तरह से चल रहा है। और ये है जो आपका मटिया, जो मैंने आपको बताया है कि जो मटिया गांव हो वहाँ पे ये बनाया जा रहा है। और ये ये कह सकते हैं कि वो आदमी है जिन्होंने बताया कि अगर इस तरह से हमारी ये ये कह सकते हैं इनकी पत्नी है कि इनका नाम एनआरसी में नहीं आया है, अगर ये ऐसा किया जाता सरकार के माध्यम से कि बाहर किया जाएगा तो ये वहाँ पर रखे जाएंगे। तो ये बहुत ही विशाल बिल्डिंग बनी बनाई जा रही है जिसके माध्यम से पूरा परिवार इनका बिखर जाएगा। तो इस तरह से अगर आप, आप ये ध्यान से सोचें तो आपको खुद नहीं क्लियर होगा कि क्या कौन सही बोल रहा है या कौन झूठ बोल रहा है, ये एकदम क्लियर नहीं हो पा रहा है। तो जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको जरूर सूचित करूंगा। इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD CLSSES की ओर से धन्यवाद।